So welcome back to Free Era और आज हम बात करने वाले हैं Free Fire के रिलेटेड काफी इंटरेस्टिंग अपडेट के बारे में। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि आपको यहाँ पे मिलेगी Free Fire की न्यूज सबसे पहले और सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज। और आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक चैलेंज करने वाला हूँ, मतलब गिव अवे से रिलेटेड एक चैलेंज। तो जैसे कि मैं आपको बताया था कि हमारे 95 के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पर हम गिव अवे स्टार्ट करेंगे, तब तक हम फन कस्टम अपने चैनल पर करते रहेंगे। तो अभी मैंने डिसाइड किया कि अगले महीने की एक तारीख से मैं गिव अवे स्टार्ट करने वाला हूं, यानी कि फर्स्ट मई से मैं गिव अवे स्टार्ट करने वाला हूं। तो आपके लिए यहाँ पर चैलेंज ये है कि अगले महीने की एक तारीख से पहले पहले अगर मेरे 95 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाते हैं, उसी शाम को गिव अवे स्टार्ट कर दूंगा। और जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बता रखा हूँ कि गिव अवे तीस हजार डायमंड का होने वाला है, जो कि पूरे महीने चलेगा। तो अभी केवल तीन दिन बचे हैं, तो भाई जितना ज्यादा शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में, हर जगह इसको शेयर कर दो ताकि जल्दी से सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए। तो चलिए आज की हमारी पहली अपडेट के बारे में बात करते हैं, जो कि है betu yt और Aditech के बारे में। तो जैसे कि आपको अभी पता होगा उनके बीच क्या कुछ कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी, मतलब आईडी स्कैम को लेकर के। और मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया था कि betu yt ने क्या कुछ ब्लेम लगाया था Aditech के ऊपर और Aditech का उस पर क्या कुछ रिप्लाई था। तो इसके बाद मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि betu yt अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो अपलोड किए, जहाँ पर वो सॉरी कहे Aditech को। यहाँ पर कहे कि बिना कोई प्रूफ के वो उन पे ब्लेम लगा दिए। यहाँ पर betu yt Aditech को सॉरी कहे एंड यहाँ पर वो ये भी बताया कि उनकी आईडी को किसी और ने हैक किया है या फिर स्कैम किया है। तो अभी ये कंट्रोवर्सी यहीं पर एंड हो चुकी है। यहाँ पर betu yt बोल चुके हैं कि उनकी आईडी को Aditech ने हैक नहीं किया है या फिर स्कैम नहीं किया है। और जब Desigamer अपने यूट्यूब चैनल पे लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, उनके लाइव स्ट्रीम पर काफी ज्यादा स्पैम हो रहा था कि भाई betu yt को जस्टिस दिलवाओ, उनकी आईडी स्कैम हो गई है। लेकिन यहाँ पर Desigamer को नहीं पता होता कि betu yt कौन है या फिर उनके साथ क्या कुछ स्कैम हुआ है। तो यहाँ पर वो मजे लेने के चक्कर में बोल देते कि एक्स मैंने उनकी आईडी को स्कैम किया है। और इसके बाद Desigamer की लाइव स्ट्रीम पर क्या कुछ सीन होता है इसके रिगार्डिंग मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ।
जस्टिस फॉर बिट्टू वाईटी। मान्या ने बिट्टू आईडी का आईडी हैक कर लिया बोल रहे हैं, मैंने सही है क्या?
हैं? मैं मैं क्यों हैक करूंगा किसी का आईडी?
मान्या तू 1.1 मिलियन सब्सक्राइबर लेके तू है क्या ऐसा करेगा? ऐसा मत कर मान्या, मैं मानता हूँ कि तू स्कैमर था पहले, बट ऐसा अब तो छोड़ दिया ना तूने।
अरे मैं क्यों करूं? अरे मैं नहीं भाई मैं कब स्कैमर था?
ऐसा मत करना मान्या यार, ऐसा ऐसा मत करना
मेरे को खुद ही याद नहीं है।
गाइस। आप बिना, आप बिना जाने किसी को स्कैमर बोले, आप बिना जाने किसी को स्कैमर ना बोले। मैंने किसको, मैंने मान्या को, मैंने मान्या को स्कैमर बोला है और किसी को नहीं बोला है।
अभी तो नेट क्यों लेके रखा था?
मान्या is a scammer.
अच्छा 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 अच्छा।
मैंने हर्ष को स्कैमर बोला, एक्सेप्ट हर्ष is a स्कैमर, उसने किसी का दिल स्कैम किया है
यस यस।
और मैंने बाकी किसी को नहीं बोला।
I accept I.
और जालिम भाई किसने किसको क्या किया मेरे को फर्क नहीं पड़ता सच बोलो तो, क्योंकि I don't भाई। आईडी स्कैम तभी होगा जब आप आईडी पासवर्ड शेयर करोगे।
तो चलिए हमारी अगली अपडेट के बारे में बात लेते हैं, जो कि है Twosidegamer के बारे में। तो Twosidegamer के बारे में काफी बड़ी अचीवमेंट है। यहाँ पर Twosidegamer के यूट्यूब चैनल पर 1 बिलियन व्यूज कंप्लीट हो गए। तो यहाँ पर 1 बिलियन व्यू बहुत ज्यादा होते हैं, तो उनके लिए काफी बड़ी अचीवमेंट है, तो उनको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेसन। तो चलिए हमारी अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं, जो कि है Skylord के बारे में। तो कल Skylord अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड किए, जहाँ पर वो बात किए ग्लोबल टॉप पर जाने वाले गेमर्स के बारे में। यहाँ पर Skylord ये बताया कि आज के टाइम पे वो पहली वाली बात नहीं रही है जब लोग ग्लोबल पर जाते थे और उनको इज्जत मिलता था ग्लोबल नंबर वन पर जाने के लिए। लेकिन आज के टाइम पे जो भी लोग ग्लोबल पर जाते हैं वो हैकर्स के साथ खेलते हैं या फिर अपनी आईडी को दस लोगों से खिलवाते हैं। एंड यहाँ पर Skylord एक इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात की है, यानी कि Free Fire मैच मेकिंग के बारे में। तो चलिए मैं आपको Skylord के यहाँ पे कुछ मेन मेन वीडियो क्लिप दिखा देता हूँ जहाँ पर Skylord मैच मेकिंग के बारे में बात किए। चलिए हमारी अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं जो कि है Totalgaming के बारे में। तो जब Totalgaming अपने यूट्यूब चैनल पे लाइव स्ट्रीम कर रहे होते हैं, यहाँ पर वो बात करते हैं गरेना Free Fire के बारे में और यहाँ पर कहते हैं कि वो लाइव कॉल करेंगे गरेना को। लेकिन कुछ टाइम बाद यहाँ पर Totalgaming बताते हैं कि गरेना वालों ने उनको व्हाट्सएप पे ब्लॉक कर दिया है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि Totalgaming क्या कुछ कहे गरेना Free Fire के बारे में।
एक मिनट गाइस, कहीं पे जाना मत, अपन लोग गरेना को कॉल कर रहे हैं अभी, लाइव स्ट्रीम पे ही कॉल करते हैं। इन लोगों से अपन चीजें पूछते हैं। मिस्ट्री शॉप कब आएगा वीडियो ऐसा? गरेना के माँ की आंख नहीं, गरेना को कॉल करे क्या? <laughs> ला ला ला। ओके गाइस, तो अभी गरेना को अपन लोग कॉल करते हैं। क्या मतलब तुमको, अरे अरे गरेना का डीपी दिखना बंद हो गया। अरे व्हाट्सएप पे डिस्प्ले पिक्चर नहीं दिख रहा है गरेना का, मैसेज भी नहीं जा रहा है, ब्लैकलिस्ट कर दिया क्या भाई? यार इन लोगों ने व्हाट्सएप पे भी ब्लैकलिस्ट कर दिया। मैंने बोला मिस्ट्री शॉप कब आएगा, इन लोगों ने ब्लैक में डाल दिया, मेरे को ब्लॉक कर दिया व्हाट्सएप में। भाई मैसेज ही नहीं जा रहा है अब तो। भाई तुम लोगों के चक्कर में मेरे को तुम हर एक जगह पे ब्लैक ब्लैक लिस्ट में डलवाओगे क्या? मेरे को नहीं अभी बात करनी कुछ भी। चलो मैं लाइव स्ट्रीमिंग ऑफ कर रहा हूँ, मिलता हूँ कल, तब तक के लिए बाय बाय। तो ये कहाँ, ये किधर है भाई?
तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि Totalgaming यहाँ पे केवल मजाक कर रहे थे, मतलब रियल में वो कोई भी कॉल नहीं किए थे या फिर गरेना Free Fire ने उनको व्हाट्सएप पे ब्लॉक नहीं किया था। ये चीज यहाँ पर Totalgaming केवल फन के लिए किए थे। तो बस यार आज के लिए बस मेरे पास इतनी ही अपडेट थी। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय।